आप सभी का मेरे वीडियो में स्वागत है और आज के वीडियो में आपको बताऊंगी कि इस samooh में यदि आप किसी दीदी को samooh से हटाना चाहते हैं और या फिर आ, कोई दीदी samooh को छोड़ना चाहती है तो आप उसके लिए क्या आ, करेंगे और कैसे जो है कोई भी दीदी samooh को छोड़ सकती है और samooh से हट सकती है। और यदि आ, कोई भी samooh की दीदी जिसे सभी samooh के सदस्य मिलकर हटाना चाहती हैं, चाहे वो अध्यक्ष हो, सचिव हो, कोषाध्यक्ष या samooh की कोई भी सदस्य दीदी हो, उसको हटाना है, samooh से निकालना है, तो आप उसके लिए क्या करेंगे। तो यहाँ पे मैं आपको पूरी स्टेप बताऊंगी आपको कैसे क्या करना है। तो वीडियो अच्छी लगे लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा, ऑल पे क्लिक कर दीजिएगा। तो यहाँ पे मैं रूल आपको बताऊंगी कि इस नियम का आप कैसे पालन कर सकते हैं। हम सभी जानते हैं कि हर सप्ताह samooh की साप्ताहिक बैठक होती है और सभी दीदियाँ वहाँ पे एकत्र होती हैं और अपने अपने प्रस्ताव रखती हैं। वहाँ पे जो इम्पोर्टेंट विषय होते हैं उन पे चर्चा होती है, बातचीत होती है, निर्णय होते हैं और दस रुपये की जो भी बचत है वो आप सभी लोग जमा करती हैं। सब नियम वहीं पे बनते। तो जैसे कि जब आप लोग बैठक करते हैं सप्ताह की, तो वहाँ पे पहले से ही चर्चा रह होने लगती है। तो जिसको samooh छोड़ना होता है तो वो कहने लगती हैं हमें samooh में नहीं रहना है। तो जब आप बैठक करेंगे तो वहाँ पे आप लोग आपस में चर्चा करेंगे कि मान लीजिए सरला दीदी samooh में नहीं रहना चाहती, तो वो पहले से ही कहेंगे ना हमें samooh में नहीं रहना, तो आप लोग बैठक में चर्चा करेंगे कि आज का मुख्य विषय रहा कि सरला दीदी हमारे samooh की सदस्य हैं और वो samooh को छोड़ना चाहती हैं, ये कारण है, जो भी कारण है आप यहाँ पे लिखेंगे बैठक में, और अगली बैठक में इस पर प्रस्ताव पारित होगा, इस पर चर्चा की जाएगी। और फिर जब अगली बैठक हो होगी तो आप उसमें मुख्य चर्चा में यही लिखेंगे कि आज का प्रस्ताव वो कैसे लिखा जाएगा, कैसे उनको samooh को छोड़ देना है और कैसे क्या होना है, ये मैं आगे आगे भी बताऊंगी। तो यहाँ पे समझ लीजिए कि मुख्य चर्चा में ही आपको प्रस्ताव लिखना होता है। जो आपका कार्रवाई रजिस्टर होता है जिसे आप हर समय बैठक में आ, उसको लिखती हैं, तो जब हर बैठक में आप उसको लिखती हैं मुख्य चर्चा, वहीं पर आपको ये प्रस्ताव लिखना होता है बैठक में ही सभी दीदियों के सामने, और पहले चर्चा की जाती है, फिर सब यहाँ पे लिखना होता है। जो बीके होती हैं वो सब लिखती हैं और बैठक की अध्यक्षता अध्यक्ष करती हैं। और अध्यक्ष ही अगर आपको हटानी हो तो फिर वहाँ पे क्या होगा, तो यहाँ पे हम आपको बताएंगे। चलिए देखिए, यहाँ पे जो आप पेज देख रहे हैं मुख्य चर्चा, इसी जगह पे लिखना है। क्या लिखना है मैं आपको अलग से बता रही हूँ, आपको ये लिखना है। सबसे पहले आपको samooh का नाम लिखना है, ग्राम व पंचायत लिखनी है, गांव का नाम और पंचायत का नाम लिखना है। बैठक संख्या आपकी कौन सी है, पंद्रहवीं है, बीसवीं है, छब्बीसवीं है, तीसवीं, कौन सी बैठक संख्या लिखनी है। प्रस्ताव का विषय, यानी कि आपका आज का प्रस्ताव क्या है, यानी कि अगर कोई दीदी samooh को छोड़ना चाहती है तो आप लिखेंगे प्रस्ताव के विषय में कि जैसे हमारी सरला दीदी, तो आप लिखेंगे सरला दीदी samooh की सदस्य जो samooh को छोड़ना चाहती हैं उस हेतु।
और यहाँ पे प्रस्ताव पर चर्चा, आप सभी दीदी चर्चा करेंगी, सरला दीदी से पूछेंगी आप क्यों छोड़ना चाहती हैं samooh, आपको समस्या क्या है, आपकी क्या परेशानी है, और ये सब चर्चा करेंगी, आपस में कहेंगी, समझाएंगी। यदि वो नहीं मानती हैं तो ठीक है, मतलब आपस में एक दूसरे से बातचीत करेंगी, चर्चा हो गई। उसके बाद प्रस्ताव पे निर्णय, कि प्रस्ताव पे क्या निर्णय लिया गया, कि सभी दीदी सहमत हुई या नहीं। आ, तो प्रस्ताव पर निर्णय, जब वो रहना ही नहीं चाहती samooh में तो फिर प्रस्ताव पर निर्णय लिखेंगे। सभी दीदियों ने ध्यानपूर्वक सरला दीदी की बात को सुना और अब सरला दीदी samooh में नहीं रहना चाहती हैं तो उनके निर्णय के अनुसार प्रस्ताव पर चर्चा की गई और samooh में यह निर्णय सभी दीदियों ने लिया कि ठीक है, सरला दीदी को samooh से हटा दिया जाए और इनकी जो भी बचत है देनी है तो दे दी जाए, जो भी है आप यहाँ पे जैसा आपका मत हो लिख देंगे, नीचे लिख देंगे सर्वसहमति के साथ प्रस्ताव पर चर्चा करके इसको पारित कर दिया गया। और ऐसा करने के बाद आपने जो है वो जो है पूरा यहाँ पे सभी दीदियों के नीचे हस्ताक्षर ले लेंगे, जो एक दो तीन चार पाँच नंबर कार्रवाई रजिस्टर में ही आपको ये सब लिखना है, तो मैंने अलग से आपको बताया। तो ये सब वहाँ पे लिखने के बाद सब दीदियों के हस्ताक्षर ले लेंगे और अध्यक्ष सचिव कोषाध्यक्ष लेखपाल सब साइन कर देंगे, हो जाएगा। चलिए यहाँ तक बात हो गई। अब बात कर लेते हैं कि samooh में यदि कोई दीदी अपनी इच्छा से घर पर ही बैठ गई है और samooh की बैठक में आती ही नहीं है, पूछने पर बताती है कि हम नहीं आएंगे, हम नहीं रहेंगे, हमें नहीं जाना है, तब आपने क्या करना है, ठीक ऐसे ही सब कुछ लिखना है। samooh का नाम, ग्राम पंचायत का नाम, बैठक संख्या, प्रस्ताव का विषय, यहाँ पर ये लिखेंगे कि मीना दीदी स्वेच्छा से samooh छोड़ चुकी हैं और मीटिंग में नहीं आती हैं, samooh में नहीं रहना चाहती हैं। तो उसी हिसाब से आप विषय लिखने के बाद इस पर चर्चा करेंगी सभी दीदियाँ कि सरला दीदी क्यों नहीं आना चाहती हैं, वो samooh में नहीं आना चाहती हैं, छोड़ चुकी हैं, जो भी चर्चा है आप कर लेंगे आपस में, वो यहाँ पे लिख देंगे। और प्रस्ताव पर निर्णय कि प्रस्ताव पर सभी ने निर्णय लिया कि अब मीना दीदी का नाम हटा दिया जाए और सभी ने सहमति से, सर्वसहमति से इसको पारित कर दिया है प्रस्ताव को। अब मीना, मीना दीदी का नाम यहाँ से काट दिया जाता है। ये सब यहाँ पे लिख करके और ये आप यहाँ पे पूरा लिख देंगी और उनका नाम काट देंगी। और उसके बाद आप सभी रजिस्टर पे जहाँ पे उनकी बचत लिखते हैं लिख देंगे मीना दीदी की सदस्यता समाप्त। जिसको भी आप samooh से निकालेंगे उसके आगे लिख जरूर देंगे कि सरला दीदी या मीना दीदी जो भी है सदस्यता समाप्त, यानी बचत रजिस्टर पे भी, ऋण रजिस्टर, अगर उनका ऋण बाकी है तो ऋण जमा जरूर करवा लेंगे, नहीं कि नाम काट दिया और ऋण उनसे जमा ही नहीं करवा रहे हैं। ऋण वगैरह है जो उन्होंने लिया है, ब्याज है जो भी उन पे बाकी है वो उनसे जमा करवाना ज़रूरी है। उसके बाद सदस्यता समाप्त कर दी जाएगी।
चलिए आगे बात कर लेंगे कि अगर आपके samooh में कोई जो है दीदी जो अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष किसी भी पद पर है और वो अगर स्वेच्छा से अपने घर बैठ जाती है तो भी आप ठीक ऐसे ही लिखेंगे। बस यहाँ पे आप ये लिख देंगे कि samooh की अध्यक्ष दीदी, उनका नाम, वो samooh से में स्वेच्छा से छोड़ चुकी हैं और अपने घर बैठ गई हैं। तो इस तरह से प्रस्ताव के विषय में चर्चा, ये सब जो है, जो भी आपको जैसे हमने बताया है ठीक वैसे ही लिखेंगे। और यदि अब यहाँ पे बात कर लेते हैं कि तो samooh छोड़ने की बात हो गई है, लेकिन आप यहाँ पे ये देख लीजिए, यदि आप samooh से किसी दीदी को हटाना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे। सबसे पहले samooh का नाम लिख लेंगे, ग्राम पंचायत संख्या, बैठक संख्या, प्रस्ताव के विषय में आप लिखेंगे कि samooh की सदस्य जो है राजकुमारी जी को samooh से हटाए, हटाने हेतु प्रस्ताव विषय में राजकुमारी जी को samooh की samooh से हटाने हेतु। अब प्रस्ताव पर चर्चा करेंगे कि क्यों हटाया जा रहा है उनको। तो राजकुमारी जी बचत जमा नहीं करती हैं, samooh की मीटिंग में नहीं आती हैं और वो कई सप्ताह से मीटिंग से गायब हैं, या वो samooh में जो है ठीक तरह से व्यवहार सबके साथ नहीं करती, उनका आचरण नहीं अच्छा इस तरह, इसलिए उनको samooh से हटाया जाता है। और सभी लोग की इस पर क्या राय है, क्या निर्णय है, तो निर्णय में अगर आप उनको हटा दिए तो लिख देंगे सभी की सहमति से राजकुमारी जी को उनके samooh में योगदान न देने के कारण या बचत न जमा करने के कारण या व्यवहार अच्छा न होने के कारण samooh से हटाया जाता है। और यहाँ पर सदस्यता उनकी समाप्त कर देंगे, रजिस्टर से लिख देंगे सब जगह, और जो भी उन पे बकाया होगा वो जमा जरूर करा लेंगे। और अब यहाँ पे बात कर, ये भी कर लेते हैं कि अगर सदस्य की जगह अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष में से कोई हो तो आप यहाँ प्रस्ताव के विषय में लिखेंगे कि samooh से अध्यक्ष दीदी को हटाने के विषय में या उनको बदलना है, अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष एक को किसी को बदलना है, दो को किसी को बदलना है या तीनों को ही बदलना है, तो यहाँ पे आप लिख देंगे अध्यक्ष, अध्यक्ष दीदी की को हटाकर अध्यक्ष पद पर samooh की दूसरी दीदी को चयनित करने हेतु, सचिव दीदी को हटाकर सचिव दीदी के पद पर samooh की दूसरी दीदी को चयनित करने हेतु प्रस्ताव के विषय में। कोषाध्यक्ष के लिए भी यही लिखेंगे। और तीनों को अगर हटाना है तो अध्यक्ष, सचिव, कोषाध्यक्ष तीनों दीदी को हटाकर उनके पद पर samooh की दूसरी दीदियों को चयनित करने हेतु। अब प्रस्ताव पर चर्चा करेंगे। अध्यक्ष दीदी को आप क्यों हटाना चाहते हैं, उनका व्यवहार अच्छा नहीं है, कि वो काम सही नहीं कर रहे हैं, कि क्या है, सभी दीदी आपस में चर्चा करेंगी। और अब चूंकि आप अध्यक्ष के लिए ही ये सब कर रहे हैं कि उनको ही आपको हटाना है, तो यहाँ पे सभी दीदियों की सहमति बहुत ज़रूरी है। सभी दीदियाँ इस पर जो है वो सहमति देंगी, वोट करेंगी।
क्योंकि जब आप अध्यक्ष दीदी को सचिव दीदी को कोषाध्यक्ष दीदी किसी को भी हटा रहे हैं तो उनकी जगह पे जो samooh की अन्य दीदी को आप बना रहे हैं तो ज़रूरी होगा कि आप चुनाव करिए कि सभी लोग जो हैं सहमत होइए कि आप किस दीदी को बनाना चाहते हैं। तो वहाँ पे सहमति होगी और सब कुछ लेखपाल जो आपकी बीके होंगी वो रजिस्टर में लिखते रहेंगी, samooh की कोई भी दीदी बीके हो। अब प्रश्न ये भी आता है कि जो अध्यक्ष सचिव कोषाध्यक्ष हैं उन तीनों को हटा रहे हैं या उन तीनों में से जिसको भी हटा रहे हैं वही लेखपाल भी है वही बीके भी है, तो आप क्या करेंगे? तो यहाँ पर samooh की कोई दूसरी दीदी लिख सकती है जो कि पढ़ी लिखी हो, और अगर आप में से कोई भी पढ़ा लिखा नहीं हो और आप उनको हटाना चाहते हैं तो आप samooh सखी का सहारा ले सकते हैं, या किसी अन्य आपके परिवार में जो पढ़ी लिखी बहू बेटी आपका रजिस्टर कायदे से लिख सकती है तो लिख दे, लिखवा सकते हैं। आप बोलते जाइए और वो लिख देंगी। इतना तो आप सीख ही चुके होंगे कि कहाँ पे क्या है। इसीलिए samooh में थोड़ा बहुत पढ़ा लिखा होना ज़रूरी दो चार दीदी का होता है। तो आप इस तरह से कर सकते हैं। और यदि आप अध्यक्ष सचिव कोषाध्यक्ष को हटाने की प्रक्रिया में कोई बाधा आ रही है, लिखने की समस्या है, या वो लोग रजिस्टर लिए बैठी हैं आपको दे ही नहीं रही हैं, या अन्य कोई भी समस्या है, तो आप सीधे ब्लॉक पे जाकर बी एम एम जी से मिल सकते हैं। बी एम एम आपकी पूरी सहायता करेंगी। और यहाँ पर आपको बता दें कि अगर बी एम एम भी आपकी सहायता नहीं करती तो आप जिला पर चले जाएं और वहाँ विकास भवन में nrlm ऑफिस में जाकर भी इस विषय पर बात कर सकते हैं। तो सभी दीदियाँ इस तरह से जो है samooh में चर्चा करके प्रस्ताव को पारित कर देंगी और इसकी जो है रजिस्टर को लेकर के फिर आप अपने ब्लॉक पर जाएंगे और ब्लॉक पे बी एम एम दीदी को बताएंगे कि हमने बैठक करके अपनी फला दीदी को samooh से हटा दिया है और या हमने अपनी फला दीदी या अध्यक्ष सचिव कोषाध्यक्ष को बदल लिया है, या हमने अध्यक्ष सचिव कोषाध्यक्ष में से किसी एक को बदला है, या उनकी उन्होंने अपनी इच्छा से छोड़ दिया था samooh तो हमने किसी दूसरे को चयनित कर लिया है। यहाँ पे हमने यहाँ पे बैठक करके सब लिख लिया है। फिर इसको अब बी एम एम को दिखाएंगे तो वो अपने कंप्यूटर पे जो आपका nrlm पर जो साइट पे चढ़ा होगा आपका samooh, वहाँ पे नाम बदल देंगी, चेंज कर देंगी और नाम जिसका काटना है हटाना है वो हटा देंगी। फिर आपने क्या करना है, जिस दीदी को अध्यक्ष सचिव या कोषाध्यक्ष के पद पर नया रखना है कोई नई दीदी को samooh में, तो उनके तीन फ़ोटो और उनका बैंक पासबुक की फ़ोटोकॉपी, आधार कार्ड की फ़ोटोकॉपी, ये सब भी साथ में ले जाएंगे। और ये मुख्य चर्चा में जो प्रस्ताव लिखा है इसका भी रजिस्टर को भी लेकर जाएंगे, फ़ोटोकॉपी इसके पन्ने की एक करा ले अगर हो सके। और ये सब आप फिर ब्लॉक पे जाके जिसको सही करवा लेंगे तो उसके बाद आपको बैंक जाना होगा और वहाँ बैंक मैनेजर से कहना होगा। फिर वो आपका ये प्रस्ताव देखेंगे कि हाँ आपने कब बदला था, कब दीदी का जो है चयन नई दीदी को कर लिया, कब किसको हटाया। देखने के बाद फिर जिस दीदी को आप बनाना चाहते हैं उनका फ़ोटो और उनका सब डॉक्यूमेंट लेकर जमा करेंगे और जिसका हटाना है उनका फाड़ के हटा देंगे और नई दीदी का वहाँ पे चिपका के फ़ोटो और नया जो वहाँ पे जोड़ देंगे। तो इस तरह से आप जो है नया चयन कर सकते हैं और बस अपना samooh विधिवत चलाते रहिए। तो इसमें कोई समस्या नहीं है, आप सभी लोग मीटिंग करके samooh में नए नियम बना सकते हैं और जो है किसी भी अध्यक्ष सचिव कोषाध्यक्ष हैं, अगर वो अच्छे से चल रही तो ठीक है, नहीं तो आप अगर वो आपका samooh टूट रहा है, नहीं चल पा रहा है, कोई समस्या है तो आप उसमें अपना जो है सभी लोग सहमति करिए, विचार विमर्श करिए, प्रस्ताव पारित करिए और ब्लॉक पे जाके बीएमएम दीदी को बताइए और उसके बाद आपका ये सारा काम हो जाएगा। और कोई समस्या हो तो आप बताइएगा। और वीडियो अच्छी लगी लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।